नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच अक्टूबर शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। फलोदी जिले के पुलिस थाने में युवक की मौत के बाद 24 पुलिसकर्मी लाइन हाजिर। सभी बिजली उपभोक्ताओं के यहाँ लगेंगे स्मार्ट मीटर। राजस्थान में है आने वाले दो वर्षों में नो एक्सप्रेसवे वे बनाए जाने की योजना, एक गुजरेगा नागौर से। अजमेर में पर्यटक और स्थानीय निवासी ले सकेंगे डबल डेकर क्रूज का आनंद। जयपुर में दो गुटों में झगड़ा, वाहनों में तोड़फोड़, थाने का किया घेराव। और अब खबरें सुनिए विस्तार से। फलौदी जिले के देचू पुलिस थाने में युवक की संदिग्ध हालत में मौत हो जाने के मामले में देचू थाना प्रभारी समेत थाने के सभी 24 पुलिस कर्मियों को लाइन हाजिर कर दिया गया है। उसके बाद इस मामले को लेकर धरने पर बैठे प्रदर्शनकारियों ने देर रात अपना धरना समाप्त कर दिया। युवक के शव का आज मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम करवाया जाएगा। जोधपुर रेंज आईजी विकास कुमार सिंह ने माना कि इस मामले में पुलिस से चूक हुई है। देचू थाने में दर्ज रेप केस के मामले में पूछताछ के लिए लाए गए युवक फूल सिंह की गुरुवार रात को संदिग्ध हालत में मौत हो गई थी। पुलिस का तर्क है कि उनके रुमाल से फांसी लगाकर खुद की जान दे दी थी। परिजनों का आरोप है कि पुलिस की पिटाई से फूल सिंह की मौत हुई है। पुलिस सुसाइड की झूठी कहानी बना रही है। राजस्थान में सभी बिजली उपभोक्ताओं के यहाँ अब स्मार्ट मीटर लगेंगे। स्मार्ट मीटर लगने के बाद ना तो हर माह मीटर रीडिंग की जरूरत होगी, ना ही मीटर से छेड़छाड़ करके चोरी की जा सकेगी। उपभोक्ता से लेकर डिस्कॉम प्रशासन को सब कुछ ऑनलाइन ही उपलब्ध होगा। राजस्थान डिस्कॉम प्रशासन ने राजधानी जयपुर के कुछ इलाकों में सफल पायलट प्रोजेक्ट के बाद अब सभी उपभोक्ताओं के मीटर स्मार्ट करने की दिशा में काम शुरू कर दिया है। प्रयोगों के बाद बिजली कंपनियों ने सभी उपभोक्ता स्मार्ट मीटर लगाने के लिए टेंडर फाइनल कर लिए हैं। तीनों डिस्कॉम में एक दशमलव चार सात करोड़ उपभोक्ताओं के यहाँ स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे, जिनकी एवज में चौदह हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे। राजस्थान में आने वाले दो वर्षों में नो एक्सप्रेसवे वे बनाए जाने की योजना है, जिनकी रूपरेखा तैयार हो चुकी है। इनमें से एक महत्वपूर्ण project Jaipur Phalodi Thar expressway है। यह जयपुर, कालवाड़, जोबनेर, नावा, कुचामन, डीडवाना और नागौर से होकर गुजरेगा। हाल ही में सरकार ने राजस्थान को कई बड़ी योजनाओं की सौगात दी थी, जिनमें से इस एक्सप्रेसवे का निर्माण भी शामिल है। अजमेर की आना सागर झील में अब देशी विदेशी पर्यटक और स्थानीय निवासी डबल डेकर क्रूज का आनंद ले सकेंगे। यह क्रूज 45 मिनट तक झील में सैर कराएगा और पार्टियों या समारोहों के लिए भी बुक किया जा सकता है। यह देश और राजस्थान का पहला इलेक्ट्रिक क्रूज है, जिसका उद्घाटन विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी और कैबिनेट मंत्री सुरेश सिंह रावत ने किया है। जयपुर के रामगंज इलाके में बीती देर रात दो पक्षों में झगड़ा हो गया। ई रिक्शा और बाइक में हुई टक्कर को लेकर झगड़ा हुआ। इस दौरान एक पक्ष ने लोगों ने रिक्शा चालक के साथ मारपीट करने का आरोप लगाकर रामगंज थाने का घेराव कर दिया। गुस्साए लोगों ने आधा दर्जन वाहनों में तोड़फोड़ कर दी। पुलिस अधिकारियों ने आक्रोशित लोगों से समझाइश कर मामला शांत कराया।
डीग जिले की कामा थाना पुलिस ने नौ साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस की टीम ने 1930 नंबर पर दर्ज हुई शिकायत की लोकेशन के आधार पर दबिश दी। इस दौरान चार आरोपी मौके से भाग गए, लेकिन पुलिस ने घेराबंदी कर नौ साइबर ठगों को पकड़ लिया। पुलिस ने बताया कि राष्ट्रीय साइबर शिकायत पोर्टल नंबर 1930 पर दर्ज शिकायतों की लोकेशन के आधार पर पुलिस ने टीम कनवाड़ी के पहाड़ की तलहटी में पहुंची, जहां तेरह व्यक्ति खेत में बैठकर मोबाइल चला रहे थे। जैसे ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची तो वहां से चार युवक भाग गए, बाकी नौ युवक को पुलिस ने घेराबंदी कर पकड़ लिया। रेलवे बोर्ड की ओर से दुर्गा पूजा और दीपावली जैसे बड़े त्योहारों पर रेल यात्रियों के घर आने व जाने के लिए राजस्थान के अजमेर से 26 स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। कई स्पेशल ट्रेन अजमेर से होकर गुजरेगी, इसमें करीब बीस हजार रेल यात्रियों को फायदा होगा। अलग अलग समय में ट्रेन का शेड्यूल जारी किया जा चुका है। ट्रेनों में बुकिंग भी शुरू हो गई है। अहमदाबाद, मुंबई और दिल्ली की तरफ जाने वाली ट्रेनों में टिकटों की वेटिंग है। इसके बाद भी यात्रियों की ओर से वेटिंग गिरने की उम्मीद में आरक्षण करवा रहे हैं। इन 26 स्पेशल ट्रेनों से 15 से ज्यादा बड़े शहरों की कनेक्टिविटी अजमेर से यात्रियों को मिल रही है। अजमेर रेल मंडल के सीनियर डीसीएम बीसीएस चौधरी का कहना है कि जरूरत पड़ने पर और ट्रेनों का संचालन किया जा सकता है। जोधपुर के तनावड़ा क्षेत्र में एक हैंडीक्राफ्ट फैक्ट्री में देर रात अज्ञात कारणों से आग लग गई। कुछ ही देर में आग ने विकराल रूप पकड़ लिया और पूरी फैक्ट्री को चपेट में ले लिया। सूचना मिलने के बाद बोरानाड़ा, बासनी, शास्त्री नगर व नागौरी गेट फायर स्टेशन से मौके पर फायर ब्रिगेड पहुंची और आग पर काबू पा लिया। आग से भारी नुकसान हुआ है। congress नेता राहुल गांधी का वादा पूरा हो गया है। इससे राजस्थान जयपुर में महारानी कॉलेज में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बास्केटबॉल कोर्ट बनकर तैयार हुआ है। यह कोर्ट जेडीए की ओर से करीब पिछहत्तर लाख रुपए की लागत से बनाया गया है। पिछले साल 23 सितंबर को जयपुर दौरे के दौरान राहुल गांधी ने महारानी कॉलेज में छात्राओं से मुलाकात की थी। इस दौरान कॉलेज में छात्राओं ने राहुल गांधी से प्रैक्टिस के लिए बास्केटबॉल कोर्ट बनवाने की मांग की थी। छात्राओं की मांग के बाद तत्कालीन congress सरकार ने जेडीए को कॉलेज में बास्केटबॉल कोर्ट बनाने का निर्देश दे दिए थे। राजस्थान में sriganganagar जिले के सूरतगढ़ में नगर पालिका ने अतिक्रमणों के खिलाफ आज एक्शन लेना शुरू कर दिया है। नगर पालिका ने पुराने बस स्टैंड इलाके से अतिक्रमण हटाए। इस मौके पर दुकानों के आगे अतिक्रमण कर बनाए गए फुटपाथ ध्वस्त कर दिए गए। बीकानेर में नवरात्रा त्योहार के बीच अनाज मंडी में मूंगफली की नई फसल ने दस्तक दे दी। यहाँ मंडी में मूंगफली की करीब 600 बोरी की आवक हुई है। बोली में व्यापारियों ने मूंगफली की कीमत नीचे में पैंतालीस सौ तथा ऊपर में तिरपन सौ रुपए लगाई। मूंगफली के साथ ही मंडी में ग्वार के 500 बैग, सरसों के 600 बैग, चने के 200 तथा मोट के 300 बैग की आवक हुई। कच्ची आड़त व्यापार संघ के अध्यक्ष जयदयाल डूडी ने बताया कि अनाज मंडी में गवार की कीमत बावन सौ पचास से तिरपन सौ, सरसों अठावन सौ से छह हजार, चने के बहत्तर सौ से चौहत्तर सौ रुपए प्रति क्विंटल रही। कोटा में राष्ट्रीय मेला दशहरा 2024 के तहत श्री राम रंगमंच पर चल रही रामलीला में आने से इच्छुक श्रद्धालुओं के लिए मेला समिति की पहल पर प्रशासन की ओर से निःशुल्क बस की व्यवस्था की गई। समिति अध्यक्ष विवेक राजवंशी ने बताया कि रामलीला अवधि के दौरान शहर के प्रमुख छह स्थानों से निःशुल्क बसें रवाना होगी, जो प्रतिदिन दो फेरे करेगी।
जयपुर के श्यामनगर थाना पुलिस ने शुक्रवार रात हुक्का बार पर छापेमारी की। एक कैफे में चल रहे हुक्का बार में कार्रवाई कर नशा करते मिले मैनेजर सहित 25 लोगों को पकड़ा गया। कैफे में नशा करने के लिए छह सौ रुपए लिया जा रहा था। पुलिस ने बड़ी संख्या में हुक्का बार का सामान जब्त किया। एसएचओ दलबीर सिंह फौजदार ने बताया, अजमेर रोड पर स्थित वेलेंसिटिया कैफे में चल रहे हुक्का बार पर छापेमारी की गई। मुखबिर की सूचना पर रात करीब 11 बजे कैफे में पुलिस ने दबिश दी। कैफे में हुक्का बार का संचालन करने के साथ कुछ लोग हुक्का पीकर नशा करते मिले। पुलिस ने मैनेजर तरुण शर्मा सहित 25 लोगों को पकड़ा। पूछताछ में सामने आया है कि नशा करने के लिए कैफे में छह सौ रुपए की फीस ली जा रही थी। पुलिस ने नशा करते मिले 24 जनों को कोटपा एक्ट के तहत चालान किया। पुलिस ने कैफे मैनेजर तरुण शर्मा को अरेस्ट किया। हुक्का बार में मिले 21 हुक्के, 50 पाइप व कई फ्लावर के बॉक्स जब्त किए गए। रात करीब 11 बजे स्टार्ट हुई कार्रवाई देर रात डेढ़ बजे तक चली। राजस्थान के राज्यपाल हरिभाऊ बागड़े आज बाबा श्याम के दर्शन करने खाटू श्यामजी धाम में पहुंचे। राज्यपाल का श्याम मंदिर कमेटी की ओर से दुपट्टा पहनाकर स्वागत किया गया, जिसके बाद श्याम मंदिर कमेटी के अध्यक्ष प्रताप सिंह चौहान ने उन्हें विधि विधान से पूजा अर्चना करवाई। राज्यपाल हरिभाऊ बागड़े ने मंदिर परिसर का निरीक्षण भी किया और काफी समय तक मंदिर के विकास को लेकर मंदिर कमेटी के पदाधिकारियों से वार्ता भी की। इसके बाद राज्यपाल बजाज फाउंडेशन की ओर से खाटू में आयोजित तीन दिवसीय सुभाष पालेकर कृषि प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन करने पहुंचे। यहाँ राज्यपाल ने राष्ट्रीय कृषि कार्यशाला प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन किया। प्रशिक्षण शिविर में देश के तेरह राज्यों से करीब एक हजार प्रगतिशील किसानों ने हिस्सा लिया। राज्यपाल हरिभाऊ बागड़े ने किसानों द्वारा की गई उन्नत खेती के बारे में उनसे बातचीत की। कार्यक्रम का समापन 6 अक्टूबर को तीन चरणों में कंजर्वेशन कार्यक्रम के बाद होगा। राजस्थान में अक्टूबर माह में पड़ रही तेज गर्मी का असर सरकारी स्कूलों के समय पर भी पड़ा है। अमूमन हर साल एक अक्टूबर से सरकारी विद्यालयों का समय बदल जाता है। स्कूल सुबह 10 से शाम 4 बजे तक खुलते हैं, लेकिन इस बार विद्यालय का समय 15 अक्टूबर के बाद ही बदलेगा। निदेशक माध्यमिक शिक्षा ने आदेश जारी कर स्थिति स्पष्ट कर दी है। आदेश में कहा गया है कि पहले ग्रीष्म काल में विद्यालय संचालन की समयावधि 1 अप्रैल 2024 से 30 सितंबर 2024 थी, लेकिन अब इसमें संशोधन करते हुए 1 अप्रैल 2024 से 15 अक्टूबर 2024 कर दिया गया है। इसी तरह शीतकाल में विद्यालय संचालन की समयावधि पहले 1 अक्टूबर 2024 से 31 मार्च 2025 थी। इसमें संशोधन करते हुए 16 अक्टूबर 2024 से 31 मार्च 2025 कर दिया गया है। समझा जा रहा है कि मौसम में बनी गर्माहट के कारण समय में बदलाव किया गया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे बड़ी खबरों के साथ।